Hello friends, recipe for beginners में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ लौकी के कोफ्ते। लौकी के कोफ्ते ना केवल खाने में बहुत ही लजीज और स्वादिष्ट हैं, बल्कि इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। लौकी के कोफ्ते बनाने के लिए यहाँ मैंने डेढ़ के जी लौकी लिया है, जिसे अच्छी तरह से छील कर धुल लिया है। डेढ़ के जी लौकी से हम आसानी से दस लोगों के लिए कोफ्ते बना लेंगे। लौकी को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेंगे। जब सारे लौकी अच्छी तरह से कद्दूकस हो जाएँ, तो लौकी में से हम सारा पानी हाथों से दबा दबा कर निकाल लेंगे। लौकी में बहुत सारा पानी होता है, इसलिए इसे अच्छी तरह से दबा दबा कर इसका पानी निकाल लेंगे। अगर आपको हाथों से पानी निकालने में दिक्कत हो रहा हो तो कपड़े में लौकी को बांध लें और उसे दबा दबा कर उसका सारा पानी निकाल लें। लौकी के पानी में बहुत सारे गुण होते हैं, इसलिए इसे फेंके नहीं, इसे या तो पी लें या इसे ग्रेवी बनाने में इस्तेमाल कर लें। कोफ्ते बनाने के लिए यहाँ मैंने छः सात हरी मिर्च, एक इंच अदरक का, बीस पच्चीस कलियाँ लहसुन की ली है, साथ में छः सात प्याज और पाँच छः टमाटर को लिया है। अदरक को पतले पतले टुकड़ों में काट लेंगे। लहसुन और हरी मिर्च को भी ले लेंगे। दो प्याज ले लेंगे और सभी को काट कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। बिना पानी डाले इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। कद्दूकस किए हुए लौकी में से हमने सारा पानी निकाल लिया है, फिर भी इसमें थोड़ा बहुत पानी रह जाता है। एक बार फिर इसे अच्छी तरह से दबा दबा कर इसका पानी निकाल लेंगे। अगर इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा रहेगी तो हमारे कोफ्ते बहुत ज़्यादा तेल सोखेंगे। लौकी में से जब सारा पानी निकल जाए तो लौकी में हम एक कटोरी बेसन डाल देंगे। वन टेबल स्पून धनिया जीरा का पाउडर डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। दो चम्मच अदरक, लहसुन, मिर्चा, प्याज का पेस्ट डाल लेंगे। सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से हल्के हाथों से मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से दबा के नहीं मिलाएँगे, क्योंकि लौकी में बहुत ज़्यादा पानी की मात्रा होती है। कोफ्ते तलने के लिए हम तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो मिश्रण से छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे और उन्हें सुनहरा होने तक अच्छी तरह से तल लेंगे। लौकी के कोफ्ते काफ़ी नर्म होते हैं। जब हम इसे तेल में डालेंगे तो थोड़ी देर इसे हम तेल में ही छोड़ देंगे। ये जब अच्छी तरह से सेट हो जाए तब इसे अलट पलट कर अच्छी तरह से तल लेंगे। देखिए कितनी अच्छी तरह से ये लौकी के कोफ्ते सुनहरे तल चुके हैं। इसी तरह से सारे लौकी के कोफ्ते अच्छी तरह से तल लेंगे। ग्रेवी के लिए मसाला तैयार करेंगे।
टमाटरों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर मिक्सी में इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। अदरक, लहसुन, मिर्चा और प्याज के पेस्ट में दो चम्मच धनिया जीरा का पाउडर, एक चम्मच सब्ज़ी मसाला, एक चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिलाएँगे। ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ मैंने उसी कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। कढ़ाई में से एक्स्ट्रा तेल हम निकाल लेंगे। आठ दस चम्मच तेल में अब हम एक चम्मच जीरे का तड़का देंगे। जीरा जब चटक जाए तो उसमें तीन चार चम्मच तेज़पत्ता के पत्ते डाल लेंगे, आधा छोटा चम्मच हींग पाउडर डाल लेंगे। दो प्याज को हमने पीस लिया था, बाकी बचे हुए प्याज को छोटे टुकड़ों में चॉप कर लिया है। प्याज को अब हम तेल में डाल देंगे और गुलाबी कलर आने तक भून लेंगे। प्याज जब थोड़ा भून जाए तो जो हमने मसाले तैयार किया है उसे डाल देंगे और अच्छी तरह से चला चला कर भुनेंगे। थोड़ी देर मसाले भुनने के बाद टमाटर के पेस्ट को डाल देंगे और उसे भी अच्छी तरह से भुनेंगे। मसाले अच्छी तरह से भुन जाए, इसके लिए हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और अच्छी तरह से चला चला के भुनेंगे। मीडियम आंच पर ही हम सारे मसालों को भुनेंगे। ज़्यादा तेज़ में मसाले अच्छी तरह से नहीं भुन पाएँगे। ग्रेवी के लिए लौकी वाले पानी को डाल दें और अपने ज़रूरत अनुसार पानी डाल लें। यहाँ मैंने एक लीटर पानी का इस्तेमाल किया है। ग्रेवी में अच्छे कलर के लिए एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च को डाल लें। स्वाद अनुसार नमक डाल लें और ग्रेवी को ढक कर अच्छी तरह से पका लें। तेल जब किनारे लग जाए तो समझ लीजिए ग्रेवी अच्छी तरह से पक गया है। अब इसमें अपने तैयार किए हुए कोफ्तों को डाल दें। जब सारे कोफ्ते उसमें डल जाए तो गैस को बंद कर लें। इन्हें पकाने की ज़रूरत नहीं। कोफ्ते मुलायम और नर्म हैं। इन्हें डालकर सीधा बंद कर दें। इच्छा अनुसार धनिया पत्ती डाल लें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। लाजवाब, स्वादिष्ट लौकी के कोफ्ते तैयार है। इससे रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा कुछ भी खाएँ, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।